जी, ये Simple Interest का फर्स्ट वाला वीडियो है जिसमें हम पहले इस बेसिक करेंगे और उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करते हैं, देखते हैं Simple Interest होता क्या है। सपोज कर लो जी कि मैं बैंक में जी पैसे जमा करवा देता हूँ हजार रुपया, इसे बोलते हैं प्रिंसिपल। ये कौन डिसाइड करता है? कस्टमर डिसाइड करता है। मैं डिसाइड करूंगा कि मैंने बैंक में कितने पैसे रखने हैं। उसके बाद आता है रेट ऑफ इंटरेस्ट, जिसे बोलते हैं आर से। रेट ऑफ इंटरेस्ट जी ये डिसाइड करता है बैंक। सपोज कर लो बैंक वालों ने रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा दिया दस परसेंट और मैंने बोला जी कि मैंने पैसे जो है ये बैंक में रखने हैं दो साल के लिए, तो मुझे दो साल के बाद इस प्रिंसिपल पे हजार रुपए के ऊपर कितना इंटरेस्ट मिलेगा, उसी को बोलते हैं Simple Interest. तो फार्मूला तो ये होता है Simple Interest का कि जो आपका प्रिंसिपल है, जो आपका रेट है, जो आपका टाइमिंग है, तीनों को मल्टीप्लाई करते हैं और डिवाइड बाई कर देते हैं हंड्रेड। मतलब कि अगर मैं इसमें फाइंड करना चाहूँ तो thousand multiply by ten multiply by two divide by hundred. इसका मतलब ये है कि मुझे हजार रुपए के ऊपर दो साल के लिए जी Simple Interest मिलेगा दो सौ रुपये का। बिल्कुल सिंपल काम है। ये तो हो गया मेथड से। अब इसी क्वेश्चन को जरा दूसरे एंगल से समझते हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट के हिसाब से। देखो, अगर मैं बैंक में हजार रुपये रख दूं और रेट ऑफ इंटरेस्ट हो टेन परसेंट और टाइमिंग हो टू इयर्स, इस दस परसेंट का मतलब ये होता है कि जी मुझे सौ रुपये के ऊपर दस रुपये मिलेंगे। अगर मैं बैंक में सौ रुपये जमा करवा दूं तो मुझे उसका दस परसेंट मिलेगा। बट मैंने डिपॉजिट कितना करवाया है? मैंने करवाया हुआ है थाउजेंड। तो अगर मुझे रेट ऑफ इंटरेस्ट, एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, रेट ऑफ इंटरेस्ट हमेशा एक साल के लिए होता है। तो इसका मतलब ये है कि अगर मुझे एक साल में रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट मिलेगा, दस परसेंट का मतलब जितने मैं बैंक में पैसे जमा करवाऊंगा मुझे उसका दस परसेंट मिलेगा एक साल में, तो क्या दो साल में मुझे मिलेगा टेन इंटू टू, कितना परसेंट? ट्वेंटी परसेंट मिलेगा। ट्वेंटी परसेंट किसका मिलेगा मुझे? जितने पैसे मैंने जमा करवाए होंगे। तो मैंने डिपॉजिट करवाया है थाउजेंड, तो सिंपली मैं क्या करता हूँ, थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट निकाल लूँ तो वो आ जाएगा आपका रुपीज कितना, टू हंड्रेड। ये आ गया जी Simple Interest. अब आप इस Simple Interest को फॉर्मूले से निकालो या फिर आप रेट ऑफ इंटरेस्ट को टाइम के साथ मल्टीप्लाई कर दो, एक ही बात है। तो हम बेसिक वाले क्वेश्चन लेके चलते हैं। तो मैं जो आपको जरूरी चीजें हैं Simple Interest में पहले बता देता हूँ। पहली बात, अगर आपको सौ रुपए के ऊपर, ध्यान से सुनना है, सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अगर आपको हंड्रेड के ऊपर इंटरेस्ट जो है एक साल में वो आठ रुपए मिलता है तो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट भी एट परसेंट होएगा। वो इसलिए क्योंकि जी हंड्रेड के ऊपर एक साल में मिलने वाला इंटरेस्ट जो है उसी को हम रेट ऑफ इंटरेस्ट बोलते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है।
फिर सुनो, हंड्रेड के ऊपर अगर आपको आठ रुपए मिलते हैं एक साल में तो वही आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट होएगा। अच्छा, अगर हंड्रेड के ऊपर मुझे ट्वेल्व रुपीज मिले एक साल में तो मैं बोलूँगा जी कि मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो ट्वेल्व परसेंट हुआ। वो इसलिए क्योंकि जी हंड्रेड के ऊपर जो एक साल का इंटरेस्ट होता है उसी को हम रेट ऑफ इंटरेस्ट बोलते हैं। अब देखो इसी के ऊपर हम जरा क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। जरा फर्स्ट वाला क्वेश्चन देखो क्या लिखा हुआ है। फर्स्ट वाले क्वेश्चन में लिखा हुआ है जी कि हमें Simple Interest निकालना है और बैंक में हमने पैसे जमा करवा दिए टेन थाउजेंड, कितने साल के लिए? दो साल के लिए, और रेट है टेन परसेंट। फॉर्मूला नहीं लगाते, बिल्कुल सिंपल करते हैं। क्या टेन परसेंट का मतलब ये है कि जितने पैसे मैंने जमा करवाए हैं उसका मुझे दस परसेंट मिलेगा एक साल में पर एनम में, और टाइमिंग कितना है? टाइमिंग है टू इयर्स। क्या इसका मतलब अगर मैं रेट ऑफ इंटरेस्ट को टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे मिलेगा ट्वेंटी परसेंट। ट्वेंटी परसेंट किसका? जितनी मनी मैंने बैंक में डिपॉजिट करवाई है। सो ट्वेंटी परसेंट होता है जी टेन थाउजेंड का। देखो बिल्कुल सिंपल है, परसेंटेज की दो जीरो यहां से काट दो और इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, तो हंड्रेड इंटू ट्वेंटी ये आ गया हमारे पास two thousand. It mean twenty percent जो है वो टेन थाउजेंड का वो बना जी आपका टू थाउजेंड। ये है जी हमारा Simple Interest, कितने साल का? दो साल का। चलिए नेक्स्ट वाला करते हैं, देखिए क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में लिखा हुआ है at what rate of interest, rate of interest निकालना है। Sum of money become five times in twenty years. इसका देखो मतलब क्या है, मैं बैंक में जी कुछ पैसे जमा करवाता हूँ और वो पैसे जो है बीस साल में फाइव टाइम हो जाते हैं, पांच गुना हो जाते हैं, तो बताओ रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है। ध्यान से सुनना, कोई भी ऐसा क्वेश्चन जिसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन हो या रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइंड करना हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, फिर सुनो। कोई भी ऐसा क्वेश्चन जिसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट फाइंड करना हो या रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन हो, उसमें हमेशा प्रिंसिपल अज्यूम करना हंड्रेड, वो इसलिए क्योंकि हंड्रेड के ऊपर जो एक साल का इंटरेस्ट मिलेगा वही आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट होएगा। ये बात मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो अगर जी आपके पैसे फाइव टाइम होते हैं, इसका मतलब ये है कि मैं बैंक में जी हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट करवा दूं प्रिंसिपल, और बैंक वाले बोलेंगे जी हम आपके पैसे बीस साल के बाद पांच गुना कर देंगे। पांच गुना का मतलब ये है कि उसको बना देंगे फाइव हंड्रेड। तो मैं ऐसा बोलूंगा जी अगर मेरे पैसे हंड्रेड से फाइव हंड्रेड बन गए तो एक्चुअल में मुझे इस बीस साल में, बीस साल में जी इंटरेस्ट मिला है हंड्रेड से लेके फाइव हंड्रेड का गैप कितना हो गया, फोर हंड्रेड, चार सौ रुपये का इंटरेस्ट मिला है। बट ये फोर हंड्रेड का इंटरेस्ट कितने साल में, बीस साल में। तो एक साल का इंटरेस्ट जो है वो आएगा फोर हंड्रेड डिवाइड बाय ट्वेंटी, तो आप बोलोगे जी एक साल के पैसे मिलेंगे बीस रुपए। और जी हंड्रेड के ऊपर अगर आपका इंटरेस्ट बीस रुपए है एक साल का, तो जी उसी को रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बोलते हैं। इसका मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कितना परसेंट आ जाएगा, ट्वेंटी परसेंट। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन है सी, ये इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट वाला देखते हैं क्या दिया हुआ। लिखा हुआ जी सम ऑफ़ मनी जो है बिकम्स डबल डबल का मतलब दुगनी हो जाती है। कितने साल में? दस साल में। सेम क्वेश्चन फाइंड करना है रेट ऑफ़ इंटरेस्ट तो मैं ऐसा बोलता हूँ, अगर जी रेट ऑफ़ इंटरेस्ट फाइंड करना है, अगर रेट ऑफ़ इंटरेस्ट गिवन है तो हमेशा प्रिंसिपल लेना है हंड्रेड अगर मैं बैंक में पैसे जमा करवा दूँ हंड्रेड तो ये पैसे आपके डबल हो जाएँगे। डबल का मतलब जी आपको पैसे मिलेंगे टू हंड्रेड और टाइमिंग लगेगा आपका टेन ईयर्स तो हम बोलेंगे जी हमारे पैसे दस साल में डबल हो गए। अगर हंड्रेड से टू हंड्रेड बन गए तो हमने तो कुछ नहीं किया। बैंक वालों ने उसके ऊपर इंटरेस्ट दिया होएगा। बैंक वालों ने इंटरेस्ट दिया होएगा जी हंड्रेड के ऊपर सौ रुपए का। क्यों? क्योंकि टू हंड्रेड में और हंड्रेड में डिफरेंस कितने का? हंड्रेड का। तो हम ऐसा बोलेंगे कि दस साल में जी इंटरेस्ट, Simple interest जो मिलता है वो है हंड्रेड रुपीज़। तो एक साल का इंटरेस्ट जो होएगा वो होएगा हंड्रेड अपॉन टेन, ये आ गया जी हमारे पास दस रुपये। और अगर ये इंटरेस्ट दस रुपये सौ रुपये के ऊपर है तो मैंने बताया था जी कि एक साल में सौ रुपये के ऊपर जो इंटरेस्ट मिलता है उसी को रेट ऑफ़ इंटरेस्ट बोलते हैं। It mean rate of interest भी कितना परसेंट होएगा? दस परसेंट। और अगर आपको ऐसा नहीं पता चलता है तो हम ऐसा लिख सकते हैं कि दस रुपए का इंटरेस्ट किसके ऊपर? प्रिंसिपल के ऊपर। प्रिंसिपल कितना? हंड्रेड। तो कितना परसेंट हुआ? ये कैंसिल हो गया और आंसर आ गया टेन परसेंट। ये कुछ लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। फिर सुनो, हंड्रेड के ऊपर जो आपको एक साल का इंटरेस्ट मिलता है उसी को रेट ऑफ़ इंटरेस्ट बोलते हैं। कौन सा ऑप्शन आ गया? ऑप्शन है सी। नेक्स्ट वाला चेक करते हैं। लिखा जी सम ऑफ़ मनी जो है बिकम्स 2.5 टाइम्स, कितने साल में? 20 साल में। तो बताओ जी रेट ऑफ़ इंटरेस्ट क्या है? सेम क्वेश्चन। क्या इसका मतलब ये है कि प्रिंसिपल अगर मैं हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट करवाऊं और 20 साल के बाद आफ्टर 20 इयर्स वो 2.5 टाइम्स का मतलब होता है 100 का 2.5 टाइम्स का मतलब 250 रुपए, अमाउंट बन गया 250। तो 250 में और 100 में डिफरेंस कितने का बोलोगे? 150 का। It means bank वाले 20 साल में जी इंटरेस्ट हमें दे रहे हैं 150 रुपए का। तो एक साल का इंटरेस्ट कितना हुआ? तो हम बोलेंगे जी 150 को 20 के साथ डिवाइड कर दे तो इंटरेस्ट बन गया 15 अपॉन टू, यानी इसे बोलेंगे सेवन एंड हाफ़ रुपीज। और ये इंटरेस्ट जो है ये एक साल का इंटरेस्ट है किसके ऊपर? हंड्रेड के ऊपर। और हंड्रेड के ऊपर एक साल का जो इंटरेस्ट होता है उसी को रेट ऑफ़ इंटरेस्ट बोलते हैं। सो रेट ऑफ़ इंटरेस्ट भी हमारे पास आ जाएगा seven by one upon two percent. Next वाला चेक करते हैं। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में लिखा है sum of money become eight upon five of itself. Eight upon five हो जाती है कितने साल में? पाँच साल में। और सर्टेन रेट ऑफ़ इंटरेस्ट, तो बताओ जी सर्टेन रेट ऑफ़ इंटरेस्ट जो था वो कितना है? बिल्कुल सिंपल है। अगर जी मैं ऐसा बोलूं कि प्रिंसिपल है हंड्रेड और जी मनी जो है वो एट अपॉन फाइव टाइम हो जाता है। तो एट अपॉन फाइव टाइम जो है वो हंड्रेड का वो कितना हुआ? वो हंड्रेड का जी अगर मैं इसको कैंसिल कर लूँ एट अपॉन फाइव के साथ तो वो आएगा one sixty. It mean amount जो है वो है वन सिक्सटी। It mean अगर मैं बैंक में सौ रुपए जमा करवा दूँ तो मेरा अमाउंट जो है वो एक सौ साठ रुपए मिलता है मुझे कितने साल में, और मिलता है पाँच साल के बाद। It mean timing है फाइव ईयर्स। अगर बैंक वाले हंड्रेड से जी एक सौ साठ रुपए बना रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है जी वो उसमें इंटरेस्ट दे रहे होंगे कितने रुपए का, साठ रुपए का। तो पाँच साल में इंटरेस्ट मुझे मिल रहा है सिक्सटी रुपीज का। मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ Simple Interest. तो एक साल में इंटरेस्ट जो है वो मिलेगा सिक्सटी अपॉन फाइव, तो ये हमारे पास आ जाएगा बारह रुपए का इंटरेस्ट। कितने साल का, एक साल का। और ये इंटरेस्ट किस पे मिल रहा है, सौ रुपए पे। और सौ रुपए पे एक साल में मिलने वाले इंटरेस्ट को ही हम रेट ऑफ इंटरेस्ट बोलते हैं। It means rate of interest भी हमारे पास ट्वेल्व परसेंट आ जाएगा। ये इसका राइट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन है डी। चलिए नेक्स्ट वाला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। लिखा जी इन हाउ मच टाइम, कितने टाइम में एक सम ऑफ मनी जो है वो Simple Interest पे ट्रिपल हो जाता है इटसेल्फ, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया हुआ है, पंद्रह परसेंट। मतलब कि मैं ऐसा बोलूं कि मैं बैंक में सौ रुपया रखता हूँ और मेरे पैसे वो तीन सौ, ट्रिपल का मतलब तीन सौ रुपये बन जाते हैं, तीन गुना, और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो पंद्रह परसेंट है। तो बताओ जी मेरे पैसे तीन गुना होने में कितना टाइम लगेगा। बिल्कुल सिंपल, अगर मैं बैंक में हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट करवा दूँ तो मुझे जी अमाउंट मिलता है थ्री हंड्रेड। अमाउंट का मतलब पैसे बन जाते हैं मेरे तीन गुना ज्यादा। तो मैं ऐसा बोलूंगा जी क्या इस पे जो इंटरेस्ट मिला वो आपका इंटरेस्ट मिला टू हंड्रेड रुपीज का। ध्यान से सुनना है बात, अगर हंड्रेड जो है वो थ्री हंड्रेड बन गए तो इंटरेस्ट मिला आपको टू हंड्रेड, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया हुआ है, पंद्रह परसेंट। क्या पंद्रह परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट, इसका मतलब ये है कि आपको एक्चुअल में हंड्रेड के ऊपर एक साल का रेट ऑफ इंटरेस्ट पंद्रह है तो आपको पंद्रह रुपए मिलेंगे। It means one year में आपको जो इंटरेस्ट मिलने वाला है वो पंद्रह रुपए मिलने वाला है। तो ये बताओ जी अगर एक साल में इंटरेस्ट पंद्रह मिलता है तो दो सौ रुपए मिलने में कितना लगेगा। एक साल में इंटरेस्ट फिफ्टीन, तो कितने साल में इंटरेस्ट जो है वो आपका टू हंड्रेड हो जाएगा। मतलब कि मैं सिंपली ऐसा करूं कि फिफ्टीन को किस नंबर से मल्टीप्लाई करूं कि टू हंड्रेड आ जाए, तो आप सिंपली टू हंड्रेड को फिफ्टीन के साथ डिवाइड कर दो। फिफ्टीन वन द फिफ्टीन बन गया फिफ्टी, फिफ्टीन थ्री द फोर्टी फाइव बन गया फाइव अपॉन फिफ्टीन, मतलब कि थर्टीन पॉइंट थ्री ईयर्स। इतना टाइम लगेगा जी थर्टीन पॉइंट थ्री ईयर्स, और आपके पैसे जी तीन गुना ज्यादा हो जाएंगे। राइट है, कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन है डी। नेक्स्ट वाला चेक करते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन में लिखा हुआ जी द टाइम रिक्वायर्ड, कितना टाइम चाहिए अगर एक सम ऑफ मनी जो है वो चार गुना हो जाती है और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है पंद्रह परसेंट दिया हुआ है। सेम वही क्वेश्चन, अगर हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट करवाए तो उसका फोर टाइम्स का मतलब आपको पैसे मिलेंगे फोर हंड्रेड, चार सौ रुपया। तो अगर मैं बैंक में सौ रुपये जमा करवा दूं और मेरे को जी चार सौ रुपया मिले तो मैं ऐसा बोलूंगा जी इसके ऊपर जो इंटरेस्ट लग रहा है वो हमारा लग रहा है थ्री हंड्रेड का, दोनों का डिफरेंस। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट है पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट का मतलब ये है कि हंड्रेड का फिफ्टीन परसेंट एक साल में इंटरेस्ट जो है वो आपको मिलेगा पंद्रह रुपए। तो बताओ जी कितने साल में इंटरेस्ट जो है वो हमें थ्री हंड्रेड मिलेगा। तो सिंपली थ्री हंड्रेड को फिफ्टीन के साथ डिवाइड कर देते हैं तो हम बोलेंगे जी बीस साल में हमें इंटरेस्ट जो है वो थ्री हंड्रेड मिल जाएगा। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन है जी ए ट्वेंटी ईयर्स, ये इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर टेन देखो क्या है, लिखा है sum of money become three times, तीन गुना पैसे हो जाते हैं कितने साल में? पांच साल में। तो बताओ जी कितने साल में यही सेम जो है सम वो सात गुना हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल है। देखो इस क्वेश्चन में ना तो रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है और ना ही रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा हुआ है। फिर ध्यान से सुनना मेरी बात, ना इस क्वेश्चन में रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है ना ही पूछा हुआ है, तो हम इसमें प्रिंसिपल जो है वो एक ले सकते हैं। मैंने पहले बोला था कि जी जिस क्वेश्चन में रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन हो या रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा हो उसमें हमेशा प्रिंसिपल लेना है हंड्रेड, बट इसमें ना तो गिवन है और ना ही हमसे पूछा गया है। तो मैं ऐसा बोलता हूँ जी कि अगर मैं बैंक में एक रुपया डिपॉजिट करवाऊं तो जी वो थ्री टाइम हो जाता है। कितने साल में? वो हो जाता है जी पांच साल में। अगर जी पांच साल में एक रुपए के तीन बन गए तो आप बोलोगे जी इंटरेस्ट मिल रहा है दो रुपए का। अब क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि बताओ कितने टाइम में यही मनी वन सेवन टाइम हो जाएगी। सेवन टाइम का मतलब सात रुपए बनने चाहिए, तो सात रुपए बनने चाहिए तो इसका मतलब इंटरेस्ट मिलना चाहिए सिक्स। तो अगर पांच साल में इंटरेस्ट दो रुपए मिलता है तो कितने साल में इंटरेस्ट छह रुपए मिलेगा? आप बोलोगे जी सिंपली टू को थ्री से मल्टीप्लाई कर लो और यही थ्री यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसका मतलब जी पंद्रह साल में इंटरेस्ट जो है वो सिक्स रुपीज मिलेगा। तो आंसर आ गया फिफ्टीन ईयर्स। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन है डी, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट वाला देखो क्या है, लिखा जी sum of money become eight times, same question जो अभी पहले किया। आपकी मनी एट टाइम हो जाती है बीस साल में, तो बताओ कितने साल में यही मनी जो है ट्वेंटी टू टाइम्स हो जाएगी इटसेल्फ। अब देखो ना तो इस क्वेश्चन में रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा हुआ है ना ही रेट ऑफ इंटरेस्ट गिवन है, तो मैं ऐसा बोलता हूँ जी अगर मनी एक रुपया डिपॉजिट करवाया जाए तो एट टाइम्स का मतलब वो आठ रुपए बन जाते हैं और टाइमिंग आपका है ट्वेंटी ईयर्स, बीस साल में। तो बीस साल में इंटरेस्ट कितना मिला? तो आप बोलोगे जी अगर वन से एट हो गए तो इंटरेस्ट मिला आपको सात रुपए। और क्वेश्चन में पूछा हुआ है बताओ कितने टाइम में ये ट्वेंटी टू टाइम्स हो जाएगी। ट्वेंटी टू टाइम्स का मतलब एक के बनेंगे ट्वेंटी टू रुपीज, तो इंटरेस्ट बनेगा इक्कीस रुपए का।
तो अगर 20 साल में सात रुपए का इंटरेस्ट मिलता है तो कितने साल में इक्कीस रुपए का इंटरेस्ट मिलेगा? तो आप बोलोगे सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई कर दें और ट्वेंटी भी थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो सिंपली आंसर आ जाएगा जी साठ साल में आपकी मनी जो है वो ट्वेंटी टू टाइम इसलिए हो जाएगी क्योंकि उसके ऊपर इंटरेस्ट इक्कीस रुपए मिल जाएगा। ठीक है जी, नेक्स्ट वाला देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन करते हैं। लिखा जी simple interest on a sum for five years is two fifth of the sum. तो बताओ जी इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है वो कितना है? बिल्कुल सिंपल, देखो जिसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछा हुआ है ना, तो प्रिंसिपल कितना लेना है? प्रिंसिपल लेना है हंड्रेड। अगर मैं बैंक में हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट करवाऊं तो पांच साल के बाद, टाइमिंग है फाइव ईयर्स, पांच साल के बाद ये अमाउंट जो है टू फिफ्थ हो जाता है। अब चेक करें हंड्रेड का टू फिफ्थ, क्या हंड्रेड का टू फिफ्थ अगर निकाल लिया जाए तो हमारे पास वो आता है फोर्टी, राइट है। It means hundred rupees deposit करवाए तो जो Simple Interest है वो उसके ऊपर उसका टू फिफ्थ मतलब कि चालीस रुपए मिलते हैं। कितने साल में मिलते हैं? पांच साल में। तो सिंपल है जी, पांच साल में अगर इंटरेस्ट फोर्टी रुपीज मिल रहा है तो आप बोलोगे जी एक साल में इंटरेस्ट जो है वो आठ रुपए मिलेगा। अब ये आठ रुपए इंटरेस्ट जो है ये हंड्रेड के ऊपर मिलता है, और जी एक साल पे जो मिलने वाला इंटरेस्ट है सौ रुपए के ऊपर, उसको ही बोलते हैं जी rate of interest. So rate of interest भी कितना परसेंट आ जाएगा? एट परसेंट आ जाएगा। अच्छा, इसको एट परसेंट नहीं लिखा हुआ है इन्होंने, इन्होंने लिखा हुआ है एट अपॉन हंड्रेड, मतलब कि अगर मैं एट अपॉन हंड्रेड करूं तो ये पॉइंट जीरो एट आएगा। तो इन्होंने ऑप्शन देखो बी दिया हुआ है पॉइंट जीरो एट। तो ये था जी हमारे Simple Interest का सबसे सिंपल वीडियो, फर्स्ट वाला वीडियो। नेक्स्ट वाले वीडियो में इसमें थोड़े से हायर लेवल के क्वेश्चन करेंगे, ऐसे हम तीन चार वीडियो जो है Simple Interest के बनाएंगे। तो आज के लिए बहुत है जी, थैंक यू।